दोस्तों गराबी उम्रान मलिक को खतरनाग गेंदबाज मांते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा दोस्तों भारत की हार पर पाक दिगजों का आया संसनी केस बयान जियाँ दोस्तों भारती टीम को न्यूजिलैंड के खिलाफ मिली हार के बाद पाकिस्तानी दिगजों का बयान उम्रान मलिक को लेकर सामने आया उम्रान मलिक को लेकर पाकिस्तानी दिगजों ने कुछ ऐसे बयान दे दिये जिसको सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे आखिरकार भारत की हार के बावजूद मलिक की गेंदबाजी पर पाकिस्तानी दिग्गजों ने क्या बयान जारी किया जानने के लिए पूरा वीडियो एंड तक जरूर दिखिएगा लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि उम्रान मलीक शोई बखतर और जस्परी दुम्राह में कौन है खतरनाक गेंदबास इस बात का जवाब नी जहाबर भारती टीम ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 50 ओवर में 306 रन साथ विगेट के नुकसान पर बना दिये अब जहाबर भारत की तरफ से शिखर धवन ने 72 तो वहीं शुबमन गिल ने 50 रन और श्रेयश अईयर ने 80 रन की पारी खेली इसके लाबा वाशिंटन सु अंदर ने शांदार प्रदर्शन करते हुए ताबड़तोड अंदाज में 37 रन बनाए लेकिन इस लक्ष का पीछा करने उतरी नियूजिलैंड की टीम बड़े ही आसानी से इस मुकाबले को केन विलियमसन और टॉम लिथम के दम पर जीत गई जहाँ पर दोनों बल्ले मलिक ने शांदार गेंदबाजी करते हुए सरवाधिक दो विक्रट हाजल किया जिसके उपर पाकिस्तानी दिगजों का बयान सामने आया दरसल वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा है कि इस मुकाबले में नियूजिलैंड के बल्ले बाजों ने शांदार बल्ले बाजी का परिचे दिया लेकिन इस मुकाबले में मलिक ने अपनी गेंदबाजी से दिखा दिया कि उनसे वहतर गेंदबाज कोई भी नहीं है क्योंकि मलिक जिस अंदाज से शांदार गेंदबाजी कर रहे थी उसे देखकर बिलकुल भी नहीं लग रहा था कि भारती टीम हार लेकिन मलिक की गेंदबाजी ने सब ही का दिल जीत लिया। दोस्तों इसके लावा इन जवा मुल्हक ने बयान देते हुए कहा है कि मलिक से बहतर गेंदबाज कोई भी नहीं है। अगर मलिक शांदार गेंदबाजी करते रहे तो टीम को जीत जरूर मिल जाएगी। मलिक ने अपनी खतरनाक गेंदबाजी के दम पर दिखा दिया कि भारत के लिए इस समय उनसे बहतर युवा गेंदबाज कोई भी नहीं है। इसके लावा उन्होंने अपने बयान में कहा है कि भारती टीम को जब तक मलिक का सहारा मिलेगा तब तक भारती टीम को बिलकुल भी निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि भारती टीम के लिए मलिक एक ऐसे खिलाड़ी है जो उनके लिए तुरुप का एका है जो हमेशा बहतर प्रदर्शन करके जीत दिराना जानते हैं तो वहीं शोई बखतर ने बयान देते हुए कहा है कि इस मुकाबले में बेशक भारत मैच हार गई हो लेकिन मलिक ने अपनी गिंदबाजी से सभी को इंप्रेस किया मलिक ने गिंदबाजी करते हुए दिखा दिया कि जहां पूरी की पूरी टीम बेकार प्रदर्शन करेगी तो वहीं पर बहतर प्रदर्शन कर सकते हैं वो इसके लावा उन्होंने आगे बयान देते हुए ये भी कहा कि भारती टीम के लिए मलिक वर्ल्लकप 2023 के सबसे महत्पूर्ण खिलाडी बन सकते हैं क्योंकि वर्ल्लकप 2023 में उनसे बहतर खिलाडी कोई भी नहीं है और हो भी नहीं सकता और मलिक अगर ऐसा प्रदर्शन करते र